हे गाइस, सभी का welcome है Agri Coaching Chandigarh IBPS SO के बूस्टर नंबर ट्वेंटी थर्ड में। आज अपने करने वाले हैं cloze test को, जो आप लोगों को जनरली सब लोगों को मुश्किल लगता है, और साथ में करने वाले हैं कुछ छुटपुट दूसरे क्वेश्चंस जैसे कि एरर्स के या फिलर्स के। शुरू करें अपनी क्लास को। अ, ध्यान से देखना है, cloze test जो है ना, इसको करने की कोई ट्रिक नहीं होती। ऐसा नहीं है आज की cloze test की वीडियो को देख करके आप सभी cloze test को हंड्रेड बाय हंड्रेड करने लगेंगे, है ना। पर इससे होगा क्या, आपको मैं अप्रोच बताऊंगा कैसी अप्रोच को आपको फॉलो करना है। अगर इस अप्रोच को आप फॉलो करते हो ना और ठीक ठाक सी आपकी प्रैक्टिस है, तो दस में से cloze test के छह क्वेश्चन आप करके आओगे। बस इस छह को आपको पहले करना सीखना है और यहीं से आपको छह से आठ तक इंप्रूव करना है। तो इस छह का रास्ता मैं आपको बता देता हूँ, आगे की इंप्रूवमेंट आपकी रीडिंग पे डिपेंड करती है। चलो शुरू करें अपनी क्लास को, आ जाओ। हम्म, ये आपका cloze test है लेफ्ट के अंदर, राइट में आपके क्वेश्चंस, ठीक है ना। एक काम करो, हर क्वेश्चन को पहले आप खुद से एक बार ट्राई जरूर करना। जैसे ए वाले ब्लैंक में इन चारों पांचों में से एक आएगा। आप अपनी वीडियो को पॉज करके सुन लेना, फिर मैं जो अप्रोच लगाऊंगा उस अप्रोच को आपको जो है ना फॉलो करना है। चलिए शुरू करने वाले हैं। अब ये नाम कुछ है ना किसी बंदे का है, थिक है ना, Thich Hat Hanh has done more than more than perhaps any Buddhist alive today. ये एक ही बंदा है या बंदी है, हैज से मुझे पता लगा सिंगुलर वर्ब इसको मिली हुई है। तो कह रहे इस बंदे ने ना, इस अजीब नाम वाले बंदे ने हैज डन कर चुका है ये बहुत ज्यादा, और किससे, परहैप्स शायद किसी भी बुद्धिस्ट से जो आज भी जिंदा है, है ना, टुडे, अलाइव टुडे। अच्छा क्यों कर चुका है? ये दो काम को करने के लिए बहुत कुछ कर चुका है। पहला काम है आर्टिकुलेट करना और दूसरा काम है यहाँ पे जो भी वो चीज आएगी, है ना। अच्छा वो चीज क्या है? The core Buddhist teachings of mindfulness, kindness and compassion to a broad global audience. तो कह रहे हैं ये दो काम कर चुका है, पहला है आर्टिकुलेट करने का और दूसरा है यहाँ पे जो आएगा, और ये दोनों चीजों को करना है ना, जो वर्ब्स वो करनी है कोर टीचिंग के लिए जो बुद्धिज्म की है, और वो टीचिंग है माइंडफुलनेस की, अपने आसपास की चीजों के लिए आपको माइंडफुल होना है, है ना, काइंडनेस की, दयालुपने की, और कंपैशन की, दया की, एक ब्रॉड ग्लोबल ऑडियंस के लिए। आ जाओ इसमें पहले ग्रामर लगाते हैं, फिर थोड़ी वोकैबुलरी लगाएंगे। यहाँ पे एक ए के लिए आपके पास पांच ऑप्शंस हैं। अब एक रूल समझ लो छोटा सा, एंड कंजंक्शन, कोमा नाम का पंक्चुएशन, जनरली इन दोनों काम क्या होता है, सिमिलर चीजों को मिलाना। Similar things, similar things are joined by and conjunction और कोमा नाम की पंक्चुएशन से। मैं आपको एग्जांपल देता हूं, Ram and Shyam are coming. बीच में एंड मान लेना इसको, है ना, एंड ही लिखा है हमने यहाँ पे। एंड लगा के मैंने राम एक नाउन है, श्याम एक नाउन है। सिमिलर चीजों का मतलब क्या है, उनकी पार्ट ऑफ स्पीच सिमिलर होगी एंड कंजंक्शन के साथ में, ठीक है ना। अगर यहाँ पे एंड कंजंक्शन लगी है, इससे पहले जो चीज आ रही है इसके बाद में भी वही चीज आएगी। तो यहाँ पे आर्टिकुलेट लगाया, एक वर्ब लगी है, तो इसके बाद में भी एक वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। समझ गए मेरी बात को? तो हान ने क्या किया, इसने बहुत कुछ किया ताकि वो साफ-साफ सबको बता पाए, आर्टिकुलेट कर पाए, और दूसरा कोई काम वही वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में, जैसे यहाँ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगी है, कर पाए। और करना है कोर बुद्धिस्ट टीचिंग को। अब देखते हैं इन पांचों में से वर्ब कौन-कौन है। एडिशन, एडिशन का मतलब क्या होता है आप जानते हैं, है ना। This is the first edition of this book, इस बुक का पहला संस्करण है। एडिशन मतलब किसी चीज का वर्जन होता है। एडिशन एक नाउन है, ठीक है ना। प्रैक्टिकल, ये एक एडजेक्टिव है। प्रैक्टिकल का मतलब होता है व्यवहारिक। इसका एक सिनोनिम भी है प्रैग्मेटिक, है ना। प्रैक्टिकल बोल दो, प्रैग्मेटिक बोल दो, दोनों एक एडजेक्टिव है, दोनों का मतलब होता है व्यवहारिक। डिसेमिनेट, इस वर्ड को भी छोड़ दो। बॉट एक वर्ब है, वर्ब की सेकंड फॉर्म है। बाय, बॉट और बॉट, सेकंड फॉर्म भी बॉट, थर्ड फॉर्म भी बॉट। लास्ट में बचा नन ऑफ द अबव। अब आ जाओ, देखो वर्ब की सेकंड फॉर्म तो आ नहीं सकती क्योंकि यहाँ पे आर्टिकुलेट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई है। समझ गए मेरी बात को? Has done more than any Buddhist alive to articulate and dash. तो ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यहाँ आई है तो यहाँ भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। बॉट नाम की वर्ब नहीं आ सकती, एडजेक्टिव नहीं आ सकता, एडिशन नहीं आ सकता। अब आएगा डिसेमिनेट नाम का वर्ड। इस वर्ड को समझें, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है डिस्ट्रीब्यूट करना। और किसको डिस्ट्रीब्यूट करना? खास करके नॉलेज को, दूसरा किसी तरह की, अ, पढ़ाई को, एजुकेशन को, तीसरा किसी टाइप, टाइप की इंफॉर्मेशन को। समझ गए ना? डिसेमिनेट करना मतलब इन तीनों चीजों को देना। अब इस बंदे ने टीचिंग को दिया है बुद्धिज्म की, साफ-साफ सबको बताया है और डिसेमिनेट भी किया है, सबको बांटा भी है इन टीचिंग्स को, सबको एडुकेट भी किया है। तो डिसेमिनेट जो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, एंड कंजंक्शन से पहले भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, एंड कंजंक्शन के बाद भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये आपका आंसर हो गया। समझ गए पूरा लॉजिक क्या था? ग्रामर के हिसाब से समझाया मैंने आपको, लॉजिक यही था, जो एंड के पहले आए वही एंड के बाद भी आपको लगाना है। अच्छा, डिसेमिनेट वर्ड आप समझ गए होंगे, इसका एक सिनोनिम बताता हूं, बिल्कुल इसी जगह पे एक और दूसरा वर्ड भी आ सकता है इसी मीनिंग के साथ, वो होता है इंपार्ट। इंपार्ट, फिर सुन लो, इंपार्ट, इंपार्ट, इसका मतलब भी क्या होता है? नॉलेज, टीचिंग, ज्ञान, इंफॉर्मेशन, ऐसी कोई चीज किसी को देना। इन दोनों वर्ड को देने के लिए यूज करते हैं, पर सिर्फ यही चीजें दे सकते हो आप, किसी को 500 रुपए इंपार्ट नहीं कर सकते, आप किसी को दो एडवाइस डिसेमिनेट नहीं कर सकते, समझ गए ना। आप किसी को सिर्फ और सिर्फ ज्ञान और नॉलेज ही डिसेमिनेट या इंपार्ट कर सकते हो। चलो आगे बढ़ते हैं, अ, आ जाओ सेकंड क्वेश्चन पे, जस्ट ए मिनट।
ग्रामर भी लगाओ, वोकेबुलरी भी लगाओ, बी में क्या घुसाना है पहले आप देखो, फिर मैं आपको बताता हूं। चलो सब ट्राई कर लेना खुद से, है ना। इसको एक इंटरेक्टिव क्लास बनाओ। देखो मैं आपके घर तो आ नहीं सकता पढ़ाने के लिए, तो ये Online है, पर आप इसको ऐसा समझें जैसे मैं एक Offline क्लास की तरह आपको पढ़ा रहा हूं, है ना। The Vietnamese monk who has written more than a hundred books is second only to Dalai Lama in fame and influence. कह रहा है ये वियतनामी संत जो है लिख चुका है जो बहुत सारी किताबें, मोर देन हंड्रेड बुक्स, है ना, सौ से भी ज्यादा किताबें। कह रहे ये मॉन्क जो है ना इज, ये दूसरा है, सेकंड है, और महज किसके लिए? दलाई लामा के लिए। मतलब पहला है दुनिया में दलाई लामा नंबर वन, उसके बाद यही मॉन्क आता है, बुद्धिस्ट मॉन्क, जो दलाई लामा के बाद आता है, है ना। Is only to second only to Dalai Lama. अब किस मामले में है ये? इन फेम एक तो शोहरत के मामले में, और इन्फ्लुएंस दूसरा अपने प्रभाव के मामले में। तो दलाई लामा के बाद इसी को सबसे शोहरत और प्रभाव मिला हुआ है, इन्फ्लुएंस मिला हुआ है दुनिया में। अब आगे वाले सेंटेंस में अपना क्वेश्चन है, Nhat Hanh made his name doing human rights and work during the Vietnam War, which led Martin Luther King Jr. to nominate him for a Nobel Prize. अब यही बंदा अपना ये जो मॉन्क है नैट हैन, इसने अपना नाम मेड किया, मेड हिज नेम। और कैसे मेड किया अपना नाम? डूइंग करते हुए ह्यूमन राइट्स को, ह्यूमन राइट्स के काम को करते हुए, मानवाधिकारों में सक्रिय रहते हुए। अच्छा, और क्या करते हुए? एंड डैश वर्क, किस टाइप का work? During the Vietnam war, Vietnam war के दौरान। तो एंड के बाद में यहां पे किसी टाइप का वर्क आएगा, है ना। अच्छा, ये कह रहा है ये जो चीज है ना लीड कर गई मार्टिन लूथर किंग जूनियर को कि वो नॉमिनेट करे उस बंदे को नोबेल प्राइज के लिए। तो इसने बड़े अच्छे अच्छे काम किए हैं, मानवाधिकारों के लिए काम किया है और कुछ खास टाइप का वर्क किया है जो खास टाइप का हम बी नाम के ब्लैंक में रखेंगे। इसकी वजह से मार्टिन ने इसको नोबेल प्राइज के लिए नॉमिनेट कर दिया। आ जाओ, अपना वही फॉर्मूला लगेगा, एंड कंजंक्शन है, इससे पहले जो इसके बाद में भी वो। समझ गए मेरी बात को? एंड से पहले वो, एंड के बाद में भी वो। एंड से पहले क्या पढ़ा है? ह्यूमन राइट्स। ह्यूमन एक नाउन, राइट्स भी एक नाउन, दोनों मिलकर के कंपाउंड नाउन बनाते हैं, दो दो नाउन मिले हुए एक साथ। ह्यूमन राइट का मतलब होता है मानवाधिकार। जब जब आपके पास दो नाउन मिल जाएं उनको आप बोलेंगे कंपाउंड नाउन। वो एक ही नाउन का काम करते हैं दोनों मिलके, अगर उन दोनों का एक जॉइंट एग्जिस्टेंस हो, ठीक है ना। बिना बात के दो नाउन नहीं मिलते कभी भी, दो नाउन कभी भी एक साथ नहीं आएंगे, तभी आएंगे जब उन दोनों के मिलने पे जो तीसरी चीज बनती है उसका कोई एग्जिस्टेंस हो, कोई मौजूदगी हो। जैसे मैं एक फेमस एग्जांपल आपको देता हूं, लेमन और साथ में देता हूं टी, ठीक है ना। लेमन एक नाउन है, टी भी एक नाउन है। अब दो नाउन एक साथ आ नहीं सकते, ग्रामर का रूल क्या कहता है, दो नाउन कभी भी एक साथ नहीं आ सकते। लेकिन लेमन टी को आप एक साथ देख लोगे, क्योंकि लेमन टी है ना, उसमें लेमन और टी नहीं है, वो एक अलग टाइप का चीज है जो बाजार में मिलती है, जिसकी एग्जिस्टेंस भी है, मौजूदगी भी है। समझ गए ना। इसी तरीके से स्पोर्ट्स और कार, इन दोनों को मिला दिया तो क्या बन गया? स्पोर्ट्स कार। अब ये खास टाइप की कार है जिसकी बाजार में एग्जिस्टेंस है, जो बाजार में मिलती है। तो इस तरह से दो नाउन्स हमेशा एक साथ में आते हैं। अब मेरी बात सुनो ध्यान से, एंड कंजंक्शन से पहले एक कंपाउंड नाउन है, एंड कंजंक्शन के बाद भी एक नाउन होना चाहिए। जैसे ही आपने देखा कि वर्क नाम का नाउन पड़ा है, आपका एंड कंजंक्शन तो पूरा हो गया। अब इससे पहले क्या आ सकता है? इससे पहले वर्क से पहले मेरे भाई सिर्फ और सिर्फ एक एडजेक्टिव आ सकता है। समझ गए मेरी बात को? वर्क तो आ गया एंड के बाद में, एंड के पहले भी ह्यूमन राइट है, नाउन और नाउन तो मैच कर गए, है ना, एंड से पहले एंड के बाद, लेकिन एक खाली जगह बची है, नाउन से पहले एडजेक्टिव आने की गुंजाइश होती है। तो यहाँ इन, इन एडजेक्टिव्स को देखते हैं जहां पे जो एडजेक्टिव फिट बैठेगा। अकर होना एक वर्ब होती है, इसका मतलब होता है हैपन होना, घटित होना, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। रिकंसिलेटरी एक एडजेक्टिव है। डिसेंड इसका मतलब होता है उतार, है ना, या इसको आप बोलते हैं ढलान, एक नाउन है डिसेंट, ये एक एडजेक्टिव है, ये एक वर्ब है। डिस्कवर एक वर्ब है, किसी चीज की खोज करना, बाकी आ गया नन ऑफ द वर्ब. अब इन चारों में देखते हैं एडजेक्टिव कौन है मेरे भाई, सिर्फ और सिर्फ ये एडजेक्टिव है। वर्ब यहां नहीं आ सकती नाउन से पहले, है ना, दो नाउन एक साथ मिल सकते हैं, वर्ब, वर्ब नहीं आ सकती, नाउन नहीं आ सकता, बचा क्या, सिर्फ और सिर्फ एक एडजेक्टिव। अब ये एडजेक्टिव आपका आंसर है रिकंसिलेटरी। अब इस वर्ड को देख लें, इसका मतलब क्या होता है। देखिए री प्लस में कंसिलिएशन ऐसे बना हुआ है, इसको बोलते हैं रेकनसाइल या रेकंसिलिएशन। रिकंसिलिएशन बोलने में आता है, पर इसको सही तरीके से बोलना तो रेकंसिलिएशन। इसका मतलब होता है दो चीजों में अग्रीमेंट करवाना, अग्रीमेंट करवाना, ठीक है ना, दो इंसानों में अग्रीमेंट करवाना, दो खातों में एग्रीमेंट करवाना। जैसे आपका हिसाब कुछ हो रहा है, मेरा हिसाब कुछ हो रहा है, मैं दुकानदार हूं, आप ग्राहक हो, आप बोल रहे हो सौ रुपए देने हैं, मैं बोल रहा हूं एक सौ पांच रुपए देने हैं। अपने दोनों पंद्रह मिनट बैठे और दोनों ने खातों को मिलाया और मालूम चला कि मेरा खाता गलत था, सौ रुपए आपको देने हैं। अब ये जो अपने काम किया ना, इसको बोलते हैं रेकनसाइल करना, रिकंसिलिएशन करना या रेकनसाइल करना। तो उसी रेकनसाइल से रेकंसिलिएशन नाम का नाउन बनता है और रिकंसिलिएटरी नाम की एडजेक्टिव बनती है, जिसका मतलब है पीस मेकर, पीस करवाने वाला। अपने दोनों में पीस हो गई ना, अपने दोनों में एग्रीमेंट हो गया। बस यही पीस वाले काम रेकंसिलेटरी वर्क इन्होंने वियतनामीज वॉर के दौरान किया था। समझ गए? बढ़े आगे, चलो आ जाओ। हम्म, सी में अब कोशिश करेंगे अपने क्या भरना है, मैं पढ़ने वाला हूं। He is the father of engaged Buddhism, a movement linking mindfulness practice with social action. कह रहे वो फादर है, ही इज द फादर, वो बाप है उस इंगेज्ड बुद्धिज्म का। ये कोई एक नया जो मतलब कोई स्ट्रीम होगी, है ना, इंगेज्ड बुद्धिज्म, कोई नया तरह का कैंपेन होगा। कह रहा वो उसका फादर है, है ना, उसका जनक है। ये एक ऐसी मूवमेंट है जो लिंक करती है माइंडफुलनेस को, आपके दिमाग की सचेतगी को, और किसके साथ, माइंडफुलनेस की प्रैक्टिस को सोशल एक्शन के साथ जो है ना लिंक करती है। इसके अंदर नहीं घुसेंगे अपने, फिलोसफी यहाँ नहीं झाड़नी है अपने को, सिर्फ ये देखना सी में क्या घुसेगा। ग्रामर के हिसाब से क्या आएगा, इसका अगर आप मीनिंग जानते हैं तो बड़ा ईजी है। कभी भी किसी प्रोनाउन के आगे आप अपोस्ट्रोफी एस देखें तो उसका मतलब क्या होता है, जैसे ही के आगे एस लगा हुआ है, जैसे शी के आगे एस लगा हुआ है, है ना, दे के आगे आ, ऐसे लगा हुआ है आर ई। इसको छोड़ो, चलो आप खाली एस वाले देख लो अभी, है ना, आर ई वाला बाद में बताऊंगा कभी। अगर आपके पास किसी ने ऐसे दिया ना ही अपोस्ट्रोफी एस, इसके मतलब दो हैं, पहला तो ही इज और दूसरा ही हैज, समझ गए। अगर आपके पास शी के आगे अपोस्ट्रोफी एस लगा है तो इसके मतलब दो मतलब है, शी इज और शी हैज। अगर आपके आगे इट्स के आगे लगा हुआ है इट्स, इसके भी दो मतलब हैं, इट इज, इट इज और इट हैज, समझ गए ना। सिंगुलर प्रोनाउंस के आगे अपोस्ट्रोफी एस लगने का मतलब क्या होता है, इसका पॉजेसिव नहीं बनता, बल्कि एक्चुअल में ये इट इज या इट हैज का जो एब्रीवेटेड फॉर्म होता है। अब आपको डिसाइड करना होगा सेंटेंस को देख करके इट इज आएगा या इट हैज आएगा, ही इज आएगा या ही हैज आएगा। अब यहां भी देखते हैं अपने, ही इज द फादर और ही हैज द फादर, समझ गए मेरी बात को, ही इज या ही हैज। अब आप बताओ अगर ही इज मान लें तो यहां पे कंसीडर्ड आएगा, कैंसल्ड आएगा, सुपरवाइज आएगा या कंसीडर आएगा। अगर मैं सीधे सीधे देखूं तो मेरी स्ट्रक्चर बन जाएगी कुछ ऐसी, he is considered the father, ठीक है ना, वो माना जाता है, बाप माना जाता है, फादर माना जाता है इस मूवमेंट का। इज प्लस में वी थ्री, बी फैमिली की वर्ब प्लस में वी थ्री, मतलब क्या है, ये पैसिव वॉइस का सेंटेंस है, बड़ा ही सिंपल सा सेंटेंस है। अच्छा मान लो इज लगाऊं, ही इज मानू तो यहाँ पे कंसीडर्ड आएगा। अब कोई बोल दे सर ये ही हैज भी तो हो सकता है, मान लो ही हैज मैंने लगा दिया। अब हैज के बाद में क्या आएगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। वर्ब की थर्ड फॉर्म क्या है, कैंसल्ड है, सुपरवाइज्ड है और कंसीडर्ड है। तो ही हैज कंसीडर्ड, उसने कंसीडर किया है फादर को। ही हैज कैंसल, उसने कैंसिल किया है फादर को। ही हैज सुपरवाइज्ड, उसने देख देख रेख की है, निगरानी की है फादर की। कुछ भी यहाँ पे मीनिंग नहीं बनेगा, समझ गए मेरी बात को। फादर खुद है वो, इसका कोई फादर को कैंसिल नहीं कर रहा है, ना निगरानी कर रहा है, ना उसको कंसीडर कर रहा है, खुद कंसीडर हो रहा है फादर बन के। तो यहाँ पे ही हैज वाला मीनिंग जो है वो आएगा ही नहीं, ही इज आएगा और यहाँ पे लगेगी वर्ब की थर्ड फॉर्म पैसिव वॉइस बना करके। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हम्म, अ, हाँ डी, आप पहले कोशिश कर लें। चलो, he has also built a dash of monasteries and retreat centers in 6 countries around the world, including the United States of America. अब यहाँ पे ही हैज आएगा, कैसे पता लगा मुझे? यहाँ पे ही हैज और प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। अगर ये पैसिव बन जाएगा, मैं इसको ही इज मानूंगा तो ही इज बिल्ट नहीं, वो खुद बिल्ड नहीं हुआ है, ही हैज बिल्ट, उसने बिल्ड किया है। ऐसे एक्टिव पैसिव समझते हो तो बड़े इजीली आप समझ सकते हो। ही इज आएगा तो पैसिव बन जाएगा, हमें यहाँ चाहिए एक्टिव सेंटेंस, ठीक है ना। तो ही हैज बिल्ट अ, अब अ के बाद में कुछ आएगा यहाँ पे, इन पांचों में से एक। आप जानते हैं ए और एन ये हमेशा और हमेशा आते हैं सिंगुलर नाउन से पहले। A apple, an honest man, है ना, हमेशा ए और एन जो है एक नाउन से पहले आएंगे जो कि सिंगुलर होगा। अब इन पांचों में से नाउन देख लेते हैं। रीजनेबली, पीछे एल वाई आ रहा है मतलब एडवर्ब है।
कोऑर्डिनेट एक वर्ब है और एक नाउन भी है। पेशेंट एक नाउन है मतलब मरीज। नेटवर्क एक नाउन है मतलब जाला। Net none of the above. अब देखो नाउन कौन कौन से हैं, नेटवर्क है, पेशेंट और कोऑर्डिनेट है। कोऑर्डिनेट का मतलब होता है नाउन फॉर्म के अंदर किसी जगह का लोकेशन। आपके कोऑर्डिनेट जो होंगे ना, अक्षांश और देशांतर होंगे, है ना। कोऑर्डिनेट का मतलब होता है कहां पे आप खड़े हो। तो उसने बिल्ड किया है कोऑर्डिनेट को, नहीं किया भाई। कोऑर्डिनेट को कौन बिल्ड करता है? कोऑर्डिनेट तो आपकी पोजीशन होती है, है ना। उसने बिल्ड किया एक पेशेंट को, एक मरीज को बिल्ड किया, भाई मरीज को कौन बिल्ड करता है? उसने बिल्ड किया एक नेटवर्क को, बिल्कुल ठीक है, नेटवर्क का मतलब जाला, है ना। तो उसने एक नेटवर्क को बिल्ड किया है जो है मोनास्ट्रीज का और रिट्रीट सेंटर्स का। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हम्म, ये सब आपको इतना टाइम नहीं लगाना पेपर में, कौन नाउन है कौन वर्ब है, आप थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लो यहाँ पे, ताकि वहां पे आपको टाइम ना लगे बिल्कुल भी, है ना। Practice makes a man perfect. जो आप काम अभी कर रहे हो ना, धीरे धीरे आपको नेचुरली होने लगेगा, आपको सोचना नहीं पड़ेगा कौन नाउन है कौन वर्ब है। चलो, in 2014 Nhat Hanh, who is now 92 years old, had a stroke at Plum Village, the monastery and retreat center in southwest France he founded in 1982. That was also his home base. तो 2014 में ये बंदा जिसको 92 साल का है, इसने स्ट्रोक को सफर किया, इसको एक स्ट्रोक आया, अटैक आया उस मोनास्ट्री और रिट्रीट सेंटर में जो प्लम विलेज नाम है जिसका, जो साउथ वेस्ट फ्रांस में है और जिसको इसने फाउंड भी किया था, इस्टेब्लिश भी किया था, है ना। और कब? 1982 में, जो कि उसका होम बेस भी था, उसका घर का बेस भी था। कह रहे though he was unable to speak after the stroke, he dash to lead the community using his left arm and facial expressions to communicate. कह रहा हालांकि वो अनेबल था, उसके बाद सक्षम नहीं था बोलने में, आफ्टर इस बाद में इस स्ट्रोक के, इस अटैक के, हालांकि दो ऐसा था। कह रहा फिर भी ही डैश, उसने कुछ किया और क्या करने के लिए, लीड करने के लिए कम्युनिटी को यूज करते हुए उसके बाएं आर्म को और फेशियल एक्सप्रेशंस को, ताकि वो कम्युनिकेट कर पाए। अब इन पांचों में से एक वर्ड आएगा, है ना। अब ध्यान से देखो, इस क्वेश्चन को बड़े ही प्यार से अपने ग्रामर के जरिए करेंगे, ठीक है ना। चलो, दो एक एडवर्ब है, ही सब्जेक्ट है, वॉज उसकी वर्ब है, सब्जेक्ट को वर्ब मिल गई, अनेबल सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, टू स्पीक यहाँ पे इन्फिनेटिव है, आफ्टर एक प्रीपोजिशन है, इसका ऑब्जेक्ट है स्ट्रोक नाम का नाउन, सब मामला सेट है। अब देखो कोमा, कोमा के बाद नया एक नाउन आया, इसको एक वर्ब चाहिए, टू लीड इसकी वर्ब बन जाएगी, बन जाएगी क्या? देखो टू प्लस में we one, आप मेरी पार्सिंग वीडियोस देखते हो तो बहुत अच्छे से मैंने बताया हुआ, इसको बोलते हैं इन्फिनेटिव। टू प्लस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये कुछ भी बन जाएगा, बस वर्ब नहीं बनेगा। ये खुद ही वर्ब है वैसे तो, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, पर टू आने की वजह से इतना नकारा हो जाता है, it is never a verb, कभी भी सेंटेंस की वर्ब नहीं बनता। ये हमेशा एक इन्फिनेटिव बनता है, सब्जेक्ट का काम करता है, ऑब्जेक्ट का काम करता है, एडवर्ब का काम करता है, एडजेक्टिव का काम करता है, पर जो है ना कभी भी वर्ब का काम नहीं करेगा।
अभी तक इस सब्जेक्ट को आपने वर्ब नहीं दी। ये इन्फिनेटिव है, ये इन्फिनेटिव का ऑब्जेक्ट है, यूजिंग प्रेजेंट पार्टिसिपल है, लेफ्ट आर्म इसका ऑब्जेक्ट है, फेशियल एक्सप्रेशन एंड के बाद ऑब्जेक्ट नंबर दो है इस पार्टिसिपल का, एक्सप्रेशन, और यहाँ पे टू कम्युनिकेट दूसरा इन्फिनेटिव है। कहने का मतलब क्या है, इस नाउन को आपने कभी भी अपनी वर्ब नहीं दी। अब इसकी वर्ब इन पांचों में से एक होगी। कंटिन्यू एक वर्ब है, लीनियंट एक एडजेक्टिव है, लीनियंट का मतलब होता है ढीला, डेकेड एक नाउन है, इसका मतलब होता है दशक, वांट एक वर्ब है, ठीक है ना। आपके पास सिर्फ दो ही वर्ब्स आई हैं इसमें, पहली है कंटिन्यू, दूसरी है वांट। मैं दोनों ही वर्ब्स को यहां रखने की कोशिश करता हूं। ही कंटिन्यू कंटिन्यू टू लीड या ही वांट टू लीड, उसने जारी रखा लीड करना या वो चाहता था लीड करना, दोनों ही बातें सच हैं, है ना। वो बोल नहीं सकता था लेकिन वो चाहता था लीड करना, या फिर मैं बोल दूं वो बोल नहीं सकता था लेकिन उसने जारी रखा जो है ना लीड करना। ये दोनों ही आ सकते हैं पर ये दोनों ग्रामेटिकल गलत हैं। अगर ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी तो इसके पीछे एस आएगा, ही सिंगुलर है, कंटिन्यू के पीछे भी एस आएगा। एक्चुअल में यहाँ पे आपको we to चाहिए थी, पास्ट की बात है, तो ही कंटिन्यूड यहाँ पे डी आना चाहिए और ही वांटेड यहाँ पे ईडी आना चाहिए। समझ गए मेरी बात को? दोनों ही वर्ब्स हैं पर दोनों की फॉर्म गलत है। अगर ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है तो ही के हिसाब से सिंगुलर होती, पीछे इनके एस लगा होता जो कि नहीं लगा हुआ है। ये होंगी दोनों की दोनों वर्ब की सेकंड फॉर्म। अगर ये होती दोनों में सेकंड फॉर्म तो उसको हम अपना आंसर मान लेते। अब दोनों ही नहीं है, नन ऑफ the above आपका आंसर है। चलो आगे बढ़े, कंटिन्यूड होना चाहिए था यहाँ पे एक्चुअल में, ये आपका सही आंसर होता। आ जाओ अगले क्वेश्चन पे। हम्म चलो, in October 18 Nhat Hanh dash his disciples by informing them that he would like to return home to Vietnam to pass his final final days at the Tu Hue Root Temple in Hue, where he became a monk in 1942 at age 16. अब देखो कुछ हुआ है, अक्टूबर 18 में नाट ने अपने डिसाइपल्स को कुछ किया है, है ना। यहाँ पे वर्ब चाहिए नाट को एक, ठीक है ना। तो नाट ने अपने डिसाइपल्स को, अपने चेलों को, अपने सब्जेक्ट्स को, अपने स्टूडेंट्स को, है ना, कुछ किया है। अब वो क्या किया है, इन्फॉर्म करके उनको ये चीज दैट वो ये की ही वुड लाइक, वो चाहेगा रिटर्न करना, फिर से जाना अपने गांव, अपने घर जो कि है वियतनाम में। और क्यों? ताकि वो पास कर, कर पाए अपने आखिरी दिनों को। और कहाँ पे? इस जगह पे, टू ह्यू रूट टेम्पल पे, जो कि इस जगह में है जहां पे वो बन गया था एक साधु 1942 में 16 साल की एज में। समझ गए ना मेरी बात को? तो यहाँ पे एफ के अंदर अपने को एक वर्ब चाहिए। अब देखो वर्ब है कॉम्प्लिकेटेड वर्ब की थर्ड फॉर्म, जो कि एक एडजेक्टिव का काम भी कर सकती है। कंसिडरेबल एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है जिसको कंसिडर किया जाए, सिग्निफिकेंट।
ह्यूज, लार्ज, ये सब कंसीडरेबल के सिनोनिम है, ठीक है। शॉक्ड वर्ब की थर्ड फॉर्म है या सेकंड फॉर्म है, इसका मतलब है झटका देना। स्टन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, इसका मतलब होता है झटका देना। अब मुझे बताओ, उसने अपने डिसाइपल को बोला मुझे गाँव जाना है, तो ऐसा करके उसने उनको कॉम्प्लिकेट किया, उनको और पेचीदा बनाया, या उनको शॉक किया, उनको थोड़ा सा झटका दिया। अचानक से आप बोल रहे हो 2018 में मुझे घर जाना है, तो उसने अपने डिसाइपल्स को झटका दिया। कॉम्प्लिकेट करने का मतलब होता है किसी चीज को पेचीदा बनाना, किसी चीज को और ज्यादा कॉम्प्लेक्स बनाना, है ना, कॉम्प्लेक्स बनाना। तो कॉम्प्लेक्स नहीं बनाया उसने, पेचीदा नहीं बनाया, उनको झटका दिया। तो यहाँ पे स्टन्ड या शॉक्ड आपका आंसर है, सी इज योर आंसर। चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, कॉम्प्लिकेटेड का एडजेक्टिव फॉर्म होता है जो बहुत ही पेचीदा हो। This is a complicated matter, ये एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड मैटर है। और वर्ब फॉर्म में इसका मतलब होता है पेचीदा बनाना। शी हैज कॉम्प्लिकेटेड एवरीथिंग, उसने हर चीज को पेचीदा बना दिया है। चलो आ जाओ, हम्म, जी के हिसाब से करेंगे। लास्ट वाला आपका जी है ना, आई, आई गेस लास्ट ही है ना, हाँ। चलो मैं क्या करता हूँ, ये बीच वाला छोड़ देता हूँ, आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, पर मैं एग्जाम के अंदर इसको नहीं पढ़ के आऊंगा, अगर मेरी प्रैक्टिस अच्छी है तो मैं खाली इसी को पढ़ के बता दूंगा जी में क्या आएगा। चलो देखते हैं। But his return to his dash is less about political reconciliation than something much deeper. कह रहे लेकिन उसकी जो रिटर्न है ना, उसकी जो वापसी है अपने हिज, हिज के बाद में क्या आएगा, पॉजेसिव एडजेक्टिव के बाद में एक नाउन आएगा, है ना। हिज डैश जो है ना वो लेस है, कम बारे में है पॉलिटिकल रिकंसिलिएशन के, अ, सियासी एकता के बजाय कोई ऐसी चीज के जो बहुत डीपर है। तो कह रहा है उसका घर लौटना जो है वो बिल्कुल भी पॉलिटिकल डिसीजन नहीं है, बल्कि एक बहुत ही गहरा डिसीजन है, उसमें बहुत सारी चीजें जुड़ी हुई हैं। मुझे एक चीज पता है, पॉजेसिव एडजेक्टिव आया है, my, your, her, his, their, our, ये सब पॉजेसिव एडजेक्टिव्स होते हैं। इनके बाद में हमेशा एक नाउन आएगा ही आएगा। अब इनमें से जो नाउन है वो मेरा आंसर है। बोल्स्टर एक सपोर्ट होता है और एक वर्ब भी होती है। नाउन फॉर्म में इसका मतलब होता है सपोर्ट, सहारा। वर्ब फॉर्म में होता है सहारा देना, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। होमलैंड होती है आपकी मातृभूमि। असिस्टेंस एक नाउन है, इसका मतलब होता है किसी को हेल्प देना। डिपेंड एक वर्ब भी है, एक नाउन भी है। एक्चुअल में एक वर्ब भी है ना, नाउन नहीं है। डिपेंड का मतलब होता है किसी पे डिपेंड करना। तो देखो आपको एक नाउन चाहिए, डिपेंड तो आ नहीं सकता, ये एक वर्ब होती है। आई डिपेंड ऑन यू, मैं तुम पे निर्भर करता हूँ। असिस्टेंस आ सकता है क्योंकि एक नाउन है, होमलैंड आ सकता है अपने नाउन है, बोल्स्टर आ सकता है क्योंकि एक नाउन है, है ना। बोल्स्टर का मतलब होता है सपोर्ट। अब मुझे बताओ, उसने वापस लौटना है अपने घर की ओर, तो वो कहाँ लौटेगा? अपने असिस्टेंस की तरफ लौटेगा, अपनी मातृभूमि की तरफ लौटेगा, होमलैंड की तरफ, या बोल्स्टर की तरफ लौटेगा, सपोर्ट की तरफ? सीधी सी बात है भाई, घर लौटेगा, घर वापसी हो रही है तो होमलैंड की बात यहाँ पे होगी। तो his return to his homeland is about political reconciliation than something much deeper. I think correct हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं। अब इसमें से एक दो लेसन्स मैं आपको दे देता हूं जो इसने पूछे नहीं फिर भी आपको आने चाहिए, ठीक है ना। बोल्स्टर वर्ड को याद करें, ये होता है घर का तकिया, जिसको आप बोलते हो मसंत। कौन सा होता है? एक मोटा सा तकिया होता है ना, जिसको आप पीछे सपोर्ट के लिए लगाते हो। अक्सर बनियों की दुकान में तकिया आप देखोगे, उसको इंग्लिश में बोला जाता है बोल्स्टर। तो ये कैसा सपोर्ट होता है? एक बहुत ही बड़ा सपोर्ट होता है, आपकी पूरी बैक को सपोर्ट करता है दिन भर। बोल्स्टर जिस तकिए को हम बोलते हैं, वहीं से हमने बोल्स्टर नाम का नाउन और वर्ब निकाली हुई है। वर्ब का मतलब है किसी को सपोर्ट देना, नाउन का मतलब है बहुत ही बड़ा support. My father is the bolster of our family, मेरे पिता पूरे घर का सपोर्ट है, पूरे घर को सपोर्ट करते हैं। And my father has been bolstering the family for a long time, मेरे पिता बहुत लंबे वक्त से पूरी फैमिली को बोल्स्टर करते आ रहे हैं। समझ गए इस वर्ड को? अ, और इसमें कुछ देखने वाला है नहीं। आ जाओ, आज अपने दो क्वेश्चन और करेंगे अ, इस पूरे के पूरे क्लोज टेस्ट के साथ। पहला क्वेश्चन है अपना सेंटेंस अरेंजमेंट का। ये ठीक वैसा ही है जैसा आप अपने एग्जाम में एनकाउंटर करते हो। चारों को आपको अरेंज करना है सही सीक्वेंस के अंदर, है ना। सिंपल है, बहुत मुश्किल नहीं है। पहले आप कोशिश करें, फिर मैं आपको ट्रिक के साथ करवाता हूँ ग्रामर कैसे इसमें हमें लगानी थी। चलो वी सारे पढ़ लेते हैं। बाय प्रोटेक्टिंग देयर हैबिटेंट्स, किन के हैबिटेंट्स? अगर देयर लिखा है, कोई पजेसिव एडजेक्टिव या प्रोनाउन आया है, वो पहला आपका सेंटेंस कभी भी नहीं बनेगा। तो ये आपका पहला सेंटेंस नहीं है, है ना। बाय प्रोटेक्टिंग देयर हैबिटेंट्स, अपने हैबिटेट्स को, अपने घरों को प्रोटेक्ट करके, और refraining from intensively farming them, और रिफ्रेन करके, दूर रह करके, अवॉइड करके बहुत ही ज्यादा इंटेंसिवली फार्मिंग को, खेती को, उनको। अब देखो इसका कुछ मतलब नहीं है, ये पहला सेंटेंस नहीं है, हमें पता लग गया, इतना हमें जानना था। अगला देखो, we have learned that it is our best interest to, हमने ये जान लिया है कि ये हमारे बेस्ट इंटरेस्ट में है, सबसे अच्छी हमारी भलाई इसी काम को करने में है। टू प्लस में वी वन इन्फिनेटिव यहाँ पे आएगा। आ जाओ आगे, extend compassion to other living beings be it, और आगे देखो today with the help of scientific inquiry. मेरे पास एक छोटी सी हिंट आई, टू वो लगा हुआ है, टू के बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जनरली आती है। मैं देखता हूं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कहां पड़ी है। भाई इस टू के बाद जो भी आएगा वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी। इनमें से वर्ब की फर्स्ट फॉर्म वाला सेंटेंस कौन सा है, वर्ड कौन सा है? बाय प्रेपोजिशन है, टुडे एक एडवर्ब है, एक्सटेंड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। समझ गए ना? बी के बाद में सी आएगा, बी सी आपका एक जोड़ा बन गया। We have learn that it is in our best interest to extend compassion to other living beings. हमने जान लिया है कि हमारी भलाई इसी में है कि हम एक्सटेंड करें, ऑफर करें अपनी दया को दूसरे लिविंग बींग्स के लिए, दूसरे जीव जंतुओं के लिए। बी के बाद में सी आएगा, जहां पे बी के बाद में सी आ रहा है वो आपका आंसर है। यहां आ रहा है, यहां आ रहा है, यहां नहीं आ रहा, यहां नहीं आ रहा। समझ गए? दो और चार में से एक आपका आंसर है। अब आगे का खुद बना लो। देखो बी के बाद में सी या ए, या बी के बाद में सी या डी। अब पहले डी रखता हूं। हमारा भलाई इसी में है कि हम एक्सटेंड करें अपने कंपैशन को दूसरे लिविंग बींग्स के लिए। बी इट, बी इट का मतलब है चाहे हो।
या चाहे बात हो, be it, be it today with the help of scientific inquiry या be it by protecting their habitats of और refraining them from intensively farming them. चाहे बात हो प्रोटेक्ट करके बाय प्रोटेक्टिंग उनके घरों को, और चाहे बात हो दूर रह करके उनको फार्म करके, है ना। जानवरों को हम फार्म करते हैं, मुर्गी पालन करते हैं, पशु पालन करते हैं, तो उनको फार्म करके भी उनको बहुत परेशान करते हैं हम। तो ये बन गया आपका सी बी ए, लास्ट में बचा डी। अब ये कब करना है? टुडे। और कैसे करना है? हेल्प ऑफ साइंटिफिक इंक्वायरी, इसके जरिए, with the help of scientific inquiry. तो बस यही कह रहा है, जानवरों को हमें बेस्ट इंटरेस्ट यही है कि उनको कंपैशन दिखाएं, चाहे हम तो, चाहे तो हम उनको जो उनके घरों को प्रोटेक्ट करके दिखा दें, चाहे उनसे दूर रह करके दिखा दें, उनको बिना फार्म किए दिखा दें, आज साइंटिफिक इंक्वायरी के साथ। तो बी, सॉरी बी, हाँ B C A D is your answer. मुझे खाली ये टू मिल गया ना, ये हिंट, इसी से मैंने बता दिया मेरा आंसर क्या होगा। बी के बाद में सी आएगा, उसके बाद में ए आएगा, उसके बाद में डी आएगा। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये एक फिलर का क्वेश्चन है और बहुत ईजी है, पहले आप इसको पढ़ें फिर मैं आपको करवाता हूं। चलो, the chief dash dash of Amazonian forest aside from its magnitude is the great diversity of species. कह रहे जो चीफ कोई भी चीज है ना, चीफ का मतलब होता है मेन, चीफ एक एडजेक्टिव है, इसको हिंदी बोलते हैं मुख्य, है ना। चीफ गेस्ट कौन होता है? मेन गेस्ट होता है आपका, है ना, किसी प्रोग्राम में। तो कह रहे जो चीफ चीज है ना इस अमेजोन फॉरेस्ट की, साथ ही साथ असाइड फ्रॉम इसके मैग्नीट्यूड के, मैग्नीट्यूड का मतलब होता है साइज, इसके साइज के, कह रहा वो चीज है इसकी ग्रेट डाइवर्सिटी, इसकी बहुत बड़ी विविधता स्पीसीज की, नस्लों की। तो यहाँ पे देखो साइज तो इसका बड़ा है ही, जो बड़ी चीज है साइज होने की वो तो है ही इसकी, साथ ही साथ यहाँ पे नस्लें बहुत सारी हैं, डाइवर्स हैं, यही इसकी मेन जो है ना चीफ वो है। अब देखो चीफ के बाद में एक एडजेक्टिव के बाद में एक नाउन आपको यहाँ पे चाहिए, है ना। Chief guest, chief characteristic, chief quality, chief strangeness, chief inclination, chief abnormality, chief singularity, ये सब के सब नाउन्स ही हैं अगर आप ध्यान से देखो तो। पीछे एन ई डबल एस आ रहा है, स्ट्रेंजनेस होता है किसी चीज की स्ट्रेंज, स्ट्रेंज होने की क्वालिटी, है ना। इंक्लिनेशन होता है आपका रुझान, आपका जो इंक्लिनेशन होगा आप वही काम करोगे। करेक्टरिस्टिक होता है आपके अंदर का चरित्र, आपकी क्वालिटी, है ना, इसको हिंदी बोलते हैं चरित्र। एबनॉर्मेलिटी होती है नॉर्मल होने से, एबनॉर्मल होने की आपकी क्वालिटी, है ना। स्ट्रेंजनेस का एक सिनोनिम है एबनॉर्मेलिटी। सिंगुलैरिटी होती है सिंगुलर होने की क्वालिटी, अगर आप सिंगुलर हो, सिंगल हो, तो आप सिंगुलैरिटी जो है ना आपके अंदर है। तो ये पांचों ही नाउन्स हैं। अब ध्यान से देखते हैं कौन सा वाला फिट होगा। मुझे बताओ इसकी जो ग्रेट डाइवर्सिटी ऑफ स्पीसीज है वो उसका अजूबापन है, वो उसका रुझान है, वो उसका चरित्र है, वो उसका अजूबापन है, अबनॉर्मेलिटी भी अजूबापन ही होता है, या वो उसकी सिंगुलैरिटी है, सिंगुलर होने की बात है। भाई सीधी सी बात है, ये इसका करेक्टर है, है ना। करेक्टरिस्टिक का मतलब यही होता है आपका चरित्र वर्णन कैसा है। आपका चरित्र अमेजन फॉरेस्ट का यही है कि यहाँ पे स्पीसीज नस्लों में बहुत सारी डाइवर्सिटी है, बहुत सारी विविधता है, है ना। अलग अलग तरह की नाना प्रकार की जो नस्लें हैं इस फॉरेस्ट में पाई जाती हैं।
समझ गए होंगे आई थिंक, है ना। वोकैब से करने वाला क्वेश्चन है, ये बैठेगा नहीं, ये बैठेगा नहीं, ये बैठेगा नहीं, ये बैठेगा नहीं, कैरेक्टरिस्टिक, कैरेक्टरिस्टिक वर्ड जो है एकदम परफेक्टली यहाँ पे फिट बैठेगा। चलिए मुलाकात लूंगा अगली वीडियो में, थोड़ा टेम्पो बढ़ाने वाले हैं, कोशिश करेंगे अगली वीडियो में हम करने वाले हैं। अ, चलो अगली वीडियो में अपने करेंगे एक बढ़िया सा आरसी पैसेज, है ना, जो कि बहुत ही डिफिकल्ट लगेगा आपको करने में। अगली वीडियो में आप जरूर से उसको लेकर के आऊंगा। चलिए तब तक के लिए साइनिंग आउट।